Hi everyone, here 10 grooming tips that will change your life. Basic self care से मेंटल ग्लो अप तक हर चीज़ पर गाइड करूंगी। बहुत सारे मनी सेविंग ब्यूटी हैक्स और कुछ ऐसे टिप्स जिससे आप प्रोडक्टिव और मोटिवेटेड रहो। लाइक अ बिग सिस्टर कुछ लाइफ एडवाइसेस शेयर करूंगी और फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस पर गाइड करूंगी, बहुत सारे बिजनेस आइडियाज़ के साथ। मैंने इसका पार्ट वन, पार्ट टू और काफ़ी सारे पार्ट शेयर किए हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे लाजमी चेक करना ताकि आपको इस वीडियो की ज़्यादा अच्छे से समझ आए। रिसेंट वीडियो में सबने यही कहा था कि हमें लाइसिस मतलब जुओं के बारे में बताएं, जो कि इस एज में तो बहुत ही कॉमन है। एक मैजिकल प्रोडक्ट ये है de lice, it's a shampoo with conditioner, pharmacy से मिल जाता है फाइव फिफ्टी रुपीज़ का। एक दफ़ा यूज़ करना है, आप लगाओ, पाँच मिनट के लिए रखो और उसके बाद वॉश कर दो। सिंगल यूज़ से ही देखना कि जितना भी प्रॉब्लम है ना वो सब चला जाएगा। इतना ये मैजिकली काम करता है कि मैंने आज तक जिसको रिकमेंड किया उसने मुझे दुआएं दी हैं। अगर आपको ऐसा कोई भी प्रॉब्लम है आप इसको एक दफ़ा यूज़ करो और फिर अपने रिजल्ट्स मेरे साथ लाजमी शेयर करना। And it's something very natural, तो इसको फिक्स करना ज़रूरी है। नेक्स्ट स्टेप, बालों को कभी भी इतना टाइटली स्पेशली फ्रंट से टाई ना करो। टीनेज में हम इतनी टाइट पोनी, पफ और इस तरह के हेयर स्टाइल्स बनाते हैं। एक दफ़ा बाल पैचेस हो गए तो इसको ट्रीट करना बहुत मुश्किल होता है, इसीलिए अभी से एहतियात करो, थोड़े ढीले डाले हेयर स्टाइल बनाओ ताकि आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। लास्ट वीडियो में बताया था फाइनेंस को मैनेज कैसे करें। आज चार इजी बिजनेस आइडियाज़ बताऊंगी जो कोई भी टीनेजर चाहे एक दो हज़ार रुपये भी होना तो भी सेटअप कर सकता है। पहला, कैंडल मेकिंग। कोई भी अच्छा गिफ्ट सोचो तो सबसे पहले सेंटेड कैंडल ही माइंड में आती है और आजकल ये बहुत ही हॉट सेलिंग बिजनेस है। अगर आपको art and craft, painting, embroidery इन सब का शौक है तो आप कैनवस या टोट बैग सेल करो। अगर बेकिंग आती है तो बेंटो केक तो यार आजकल सभी लेते हैं, साथ में कुकीज़, पेस्ट्रीज, ये सब कुछ आप बहुत अच्छा बिजनेस बना सकते हो। आप स्टेशनरी या ज्वेलरी होलसेल मार्केट से लो, अच्छी से पैकेजिंग करके एक अच्छा खासा बिजनेस सेटअप कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको एक डिटेल वीडियो चाहिए कि इसको रन कैसे करना है, प्रॉफिट कैसे बनाना है, तो आप मुझे Instagram पर अप्रोच करो या मुझे बताना, मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगी। And I just receive my favourite parcel, तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। You know I love stationery और अगर इस तरह की पिंक पिंटरेस्टी हो तो बस मुझे बहुत ही पसंद है। ये है दो क्लिपबोर्ड्स और इसका प्रिंट इतना प्यारा है, साथ में कुछ नोटबुक्स, नोटपैड और कुछ बुक मार्क्स वगैरह। इनके ना मुझे प्रिंट्स बहुत ही ज़्यादा क्यूट और यूनिक लगे और क्वालिटी तो आपके सामने बिल्कुल ए वन है। ये एक स्मॉल बिजनेस है, Instagram पर इनका नाम है Planners By Iqra। इनके पास इतनी प्यारी स्टेशनरी होती है, आपको जो चाहिए वो सब आपको मिल जाएगा। सो इनको ज़रूर सपोर्ट करना, इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। आज आप किसी को सपोर्ट करोगे तो कल कोई आपको सपोर्ट करेगा। You know teenage skin पर हम सीरम यूज़ नहीं करते तो फिर क्या यूज़ करें कि इस तरह का हेल्दी नेचुरल ग्लो मिले। All you can use is a facial oil, almond oil, jojoba oil, जो भी आपके पास है आप वो यूज़ कर सकते हो। इतना नेचुरल हेल्दी ग्लो मिलता है, डार्क स्पॉट फेड होते हैं और सभी स्किन टाइप पर सूट करता है। इसे यूज़ कैसे करना है, थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लो, उसके अंदर तीन से चार ड्रॉप अपने फेशियल ऑयल के ऐड करो, मिक्स करो, अपनी बॉडी पर, फेस पर अच्छे से अप्लाई करो। कोई सीरम या एक्स्ट्रा स्किन केयर प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं, इसी से स्किन के सारे डार्क स्पॉट फेड होते हैं, स्किन इतनी मॉइस्चराइज, हेल्दी और ग्लोइंग लगती है। ये हैक तो सभी ने फॉलो करना है।
Oh by the way, Instagram पर मेरे फाइव के फॉलोअर्स हुए हैं। मैंने इतनी प्यारी रील बनाई है, आप सबने जाके देखना है और मुझे कॉन्ग्रेचुलेट करना है। मेरा रूम अभी बहुत मेसी हो रखा है, तो जब तक मैं इसे क्लीन करती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ एक life advice, and that is be a good listener. जब आप एक अच्छे लिसनर होते हो तो आप कई हद तक एक अच्छे इंसान भी होते हो। आपको लोगों के इमोशंस, उनकी फीलिंग को समझना आता है। और लोगों को सिर्फ इसलिए ना सुनो कि आपको आगे से जवाब देना है ताकि लोगों को लगे कि वाह क्या इंटेलिजेंट इंसान था, बल्कि उनको जेन्युइनली समझने की कोशिश करो। लोगों को जब सुनते समझते हो ना तो अपनी लाइफ आपको और ज़्यादा आसान और इतना ग्रेटफुल लगने लगता है। आपको लाइफ की इतनी रियलिटी चेक्स और लेसन मिलते हैं। तो इस एडवाइस पर तो सबने गौर करना है। और उतने में मेरा रूम भी क्लीन हो गया। Next step, limit your screen time. हम पूरा दिन स्क्रॉलिंग करते हैं और अपना टाइम ज़ाया करते हैं, तो चलो थोड़ा सा नॉलेज गेन कर लेते हैं। मैं क्या करती हूँ कि जब भी मेरे पास फ्री टाइम होता है, कोई भी ऐसा टॉपिक जिस पर मुझे रिसर्च करनी होती है और मेरा दिल चाह रहा है कि मेरे पास इस चीज़ का नॉलेज होना चाहिए, मैं उसको रिसर्च करना स्टार्ट कर देती हूँ और आर्टिकल्स पढ़ने में बहुत ही मज़ा आता है और नॉलेज भी गेन होता है। या फिर कुछ ऐसी आप हैबिट्स भी अपना लो कि हफ्ते में एक दिन ऐसा रखो कि आप कोई भी एक्टिविटीज़ कर लो, पर आपने मोबाइल बिल्कुल यूज़ नहीं करना। अलार्म वगैरह लगाना है तो अलार्म क्लॉक ले लो। तो ये कुछ टिप्स हैं जो कि आपके स्क्रीन टाइम को कम करने में हेल्प करेंगी। ब्यूटी हैक्स के बारे में बात करें तो एज अ टीनेजर हमारे पास इतने पैसे नहीं होते कि इतना महंगा बीबी क्रीम खरीद सकें, तो चलो घर पे बीबी क्रीम बनाते हैं। एक खाली कंटेनर लो, उसके अंदर फाउंडेशन और मॉइस्चराइज़र ऐड करो। इसकी क्वांटिटी ऐसे है कि जैसे जितनी आपने फाउंडेशन ऐड की उससे हाफ आपने मॉइस्चराइज़र ऐड करना है। कोई भी फाउंडेशन, कोई भी मॉइस्चराइज़र ले लो। अच्छा, अगर विंटर्स हैं या स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है आपकी, तो आप एक या दो ड्रॉप्स किसी भी ऑयल के ऐड कर लो ताकि अच्छी सी ना इस ब्लेंड ईजिली हो सके। एंड टाटा, हमारी बीबी क्रीम हो गई है रेडी। इसकी कंसिस्टेंसी, फिनिश वैसे परफेक्ट आएगी जैसे वो बाहर इतनी महंगी बीबी क्रीम्स मिलती हैं। एंड you know swatch भी इसका कितना स्मूथ आया है। तो ये सारे टीनेजर्स ने ये हैक फॉलो करके तो मुझे इसका फीडबैक लाजमी देना है। लास्ट वीडियो में आपने इतना कहा था कि तैयबा बुक्स के बारे में बात करें, हमें कुछ अच्छी बुक्स रिकमेंड करें, तो ये तीन सेल्फ हेल्प बुक्स जो कि सभी के लिए हैं, बहुत ही ईजी टू रीड है। पहला, द पावर ऑफ नाउ. अगर आप पास्ट या फ्यूचर में रह रहे हो, प्रेजेंट की कोई फिक्र नहीं, प्रोकास्टिनेट करते हो, डीमोटिवेटेड हो, तो ये बुक आप ही के लिए है। Then the courage to be dislike, ये मेरी फेवरेट बुक है। बहुत सारे लाइफ लेसन और रियलिटी चेक्स आपको इस बुक में मिलेंगे। देन द माइंडसेट, इसमें आपको लाइफ के हर एक एस्पेक्ट के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखने को मिलेंगी। तो ये तीन बुक्स आपको इसमें कोई ज़्यादा ख़ास इतनी एडवांस इंग्लिश नहीं है, तो आप इजीली इसको रीड कर सकते हो। Next step, set your realistic goals. ऐसे जो प्रैक्टिकल हो आप उसे अचीव कर पाओ। अगर आपकी लाइफ का कोई मकसद, कोई प्लानिंग नहीं है कि आपको एक साल में, पाँच साल में करना क्या है, तो कोई भी चीज़ आपको मोटिवेट नहीं रख सकती। तो सबसे पहले खुद से क्वेश्चन करो कि आपकी लाइफ का मकसद क्या है, आपके गोल्स क्या हैं। उसके बाद एक विजन बोर्ड बनाओ। It's a very fun activity. जो आप अपना इतना स्क्रीन टाइम बढ़ा रहे होते हो उसकी जगह पे आप इस तरह का कुछ करो ताकि आप थोड़ा सा प्रोडक्टिव भी फील करो। इसके बाद अपने फ़ोन या लैपटॉप स्क्रीन पर इसको लगाओ, आप काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड रहते हो।
स्किन केयर वगैरह तो हम कर ही लेते हैं, हैंड एंड फीट केयर को तो निगलेक्ट कर देते हैं। एक दफ़ा मैं हफ्ते में यूज़ करती हूँ ये five in one urgent facial cream. इसके अंदर क्लेंजर, पॉलिशर, स्क्रब, मास्क सब होता है, तो आपको अलग अलग स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। तो काफ़ी time saving, money saving product है। आप इस तरह का कोई प्रोडक्ट ले लो ताकि इतना टाइम आपको इन चीज़ों में ना लगे, पर ये लाजमी आपने करनी है। इसके बाद जैसे ये ड्राई होता है मैं इसको थोड़ा सर्कुलर मोशन में रब करते हुए निकाल लेती हूँ और मैं अपने पूरे फेस पर, हाथों पाँव पर हर जगह लगा लेती हूँ। और फिर इसके बाद आप अपने स्पंज से इसको रिमूव कर लो और कोई भी अपना मॉइस्चराइज़र या फिर हैंड क्रीम लाजमी लगाओ ताकि आपकी बॉडी भी मॉइस्चराइज़ रहे और हाथ भी आपके ऐसे प्यारे प्यारे रहें। And one more advice, you know teenage is a very short phase. आप इसे जितना इंजॉय कर सकते हो उतना करो। बिल्कुल भी ये ना सोचो कि बस जल्दी से मैं बड़ी हो जाऊं और फिर तो मज़े ही मज़े हैं। <laughs> नहीं, अभी ये फेज़ जो है वो बहुत खूबसूरत है, जितना आप एक्सप्लोर कर सकते हो उतना करो। मैंने भी अब अपनी आदत बनाई है कि आसपास की कोई जगह है या कोई एक्टिविटी है, महीने में एक दफ़ा मैं कुछ अच्छा यूनिक ज़रूर करती हूँ। लास्ट बट नॉट लीस्ट, अपनी डाइट पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना करो, स्पेशली जो पहला मील ब्रेकफास्ट है उसे आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना। फिर बॉडी बिल्कुल भी एक्टिव नहीं रहती, पूरा दिन आप गिरते पड़ते रहोगे। इनके स्किप कर भी दिया तो बहुत सारे हेल्दी लंच बॉक्स ऑप्शंस हैं, आप उसको तो बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करो। So yeah that's it for today's video. Do let me know कि आपका फेवरेट पार्ट कौन सा था एंड मेक श्योर अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, कमेंट करना और मुझे Instagram पे फॉलो करना मत भूलना। बाय।